कि अब यूट्यूब और यू कैसे दोस्तों दोस्तों स्वागेता आपका मेरे चैनल एसके अडिक्राफ वेलकम्स तु तु ओल वॉचिंग में चैनल दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि शहर सारनपुर और सारनपुर अपने वुडन हंडिक्राफ्ट के लिए काफ़ी फेमस है और आज का जो हमारा प्रोड़क्ट है वो है डबल बैट जी हां दोस्तों पीक फूड में बना हुआ डबल बैट जिसके बारे में मैं आपको फिटिंग करने के बारे में दिखाऊंगा उसके बैल आइकन और साथ में कमेंट जरूर करें जिससे की हमें पता चलता रहा है कि हमारे वीडियो के अंदर क्या चीज आपको अच्छी लग रही है और क्या चीज आपको हमारा पसंद नहीं आ रहा है तो हम उसको इंप्रूफ करने की कोशिश करेंगे और नय सने की ठीकने से बना हुआ है जिसका पॉलिश वर्क स्टार्ट किया गया है जिसे आप देख रहे हैं बहुत ही आच्छा वैड वर्क्मेंश्चिप के साथ लाइट वर्क के साथ बनाया गया है जिसका दोस्तों तो यह जो बैड है यह टीगवूड की लकड़ी के अंदर बना है और काफी खुब्सुरत और काफी अच्छा बैट बनाया गया अप ढेख सकते हैं काफी है थिकनेस भी काफी अच्छी है इसकी और जैसे कि आप जानते हैं काफी खुबसरत और बहुत ही अच्छी लकडी मानी गई है फनीचर के मामले में वैसे मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूंगा कि मेरे पास कुछ लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं सर आप हमें यह बताई है कि सारानपूर कहां पर है तो 75 KM far from Delhi दिल्ली से 1550 KM दूर है एंड इस, 115 KM from Ambala 65 KM देहरदून and around 60 or 65 KM from Haredwar you can get the information आपको जानकारी हो गये होगी की साहरनपूर is the center place of these four cities जो ये चार बड़ी cities मैंने आपको बताई है इन चारों के बीच में साहरनपूर situated है और बहुत ही खुबसुरत और बहुत ही प्यारा शहर है साहरनपूर जो की हिमाले की वादियों की स्टार्टिंग में ही बसा हुआ है बहुत ही खुबसुरत शहर क्लाइमेट के हिसाब से भी देखा जाए तो क्लाइमेट के हिसाब से भी बहुत प्यारा शहर है यमना और गंगा के बीच का portion कहलाता है साहरनपूर हारियाली बहुत है ग्रीनिश बहुत है बहुत ग्रीन शहर साहरनपूर है ग्रीनिंग जो है वो चारो तरफ साहरनपूर के ग्रीन नजर आता है जब आप साहरनपूर आएंगे तो आपको डेफिलिटली नजर आ जाएगा तो चलिए हम अपनी वीडियो के उपर आते हैं दोस्तों यह हम प्रोसीजर स्टार्ट कर रहे हैं बैट की तैयारी का जी है दो सबसे पहले हम बैक पॉर्षण को साइड पैनल के साथ अटेच कर दिया जाएगा इस तरीके से दोनों बोल्ट्स लगा दिये जाएंगे वन साइड से जिससे की इसको एक साइज मिल से किए अब ये साइड पैनलस जी हम दूसरा साइड पैनल से से के अंदर यह फिट किया जा रहा है बोल्ट सिस्टम है इसलिए आप बोल्ट से इसको फिट कर सकते हैं तो दोस्तों दोनों साइट पैनल फिट करने के बाद सेंटर पॉर्शन डाल दिया जाता है और उसके नीचे की सपोर्टस डाल दी जाती है अब हम आपको दिखाएंगे जो बैक पॉर्शन है उस साइड पे एक और प्लाइफिट करेंगे तो इस तरीके से दोनों साइड पे प्लाइफिट करने से जो हमारा ये बॉक्स है ये तकरीबन 50% कंप्लीट हो जाएगा ये देखिए ये 50% कंप्लीट हो चुका है अब जो बैक पॉर्शन है वो इसके साथ हमें फिट करना है यह देखिए उठा करके इसको बैक पॉर्शन में फ्रंट पॉर्शन को फिट कर दिया है और उसमें बॉल्ट्स की फिटिंग कर दिया गया है जिहां दोस्तों ये दो दो बद दो या तीन परसन मिल करके इजीली फिट उठा के फिट कर सकते हैं सिंगल परसन भी चाहे तो वन बाई वन करके एक एक करके उठा करके फिट कर सकता है यह साइड पैनल देख सकते हैं आप बहुत खुबसूरत वर्क के साथ और बैड का जो लुक है वह अपने आप में अलग लुक है इस तरीके से आप इसको बॉल्ट को टाइट करके फिट कर सकते हैं यह और यह इस उपर जो है वह आप जो प्लाई है वह रख दीजेगा इसली सिंपल जस्ट रखना है उसको और कुछ नहीं करना है जी सिंपल रखा जाएगा और यह आपका बैड तेयार हो जाएगा 19 mm का हैवी बोर्ड यूस किया गया इसके अंदर टॉप में 12 mm का प्लाइबोर्ड नीच गुशाएगे इसमें और यह four side open होता है, backside अपक्षाइड से, front side से और side product से, आप इसको open कर सकते है poz Tiger in in. आपने देखी लिया फोल्ड करके अब ये बॉक्स भी बन चुका इसका इसके साइट पैनल से लगरा भी आप उपन कर सकते हैं ये हैड साइट से भी दोनों साइट से उपन होता है और फीट साइट से भी दोनों साइट से उपन कर सकते हैं इसको बहुत ही खुबसुरत और है बना हुआ जैसे मैंने आपको बताया था वैसे तो आपको मालूम है कि सहरनपूर में शीशम और सागवान दोनों ही फेमस वूड हैं यह देखिए आप देख सकते हैं बॉक्स यो पंदर के दिखाया गया है और यह वर्कमेंशिप जो है बहुत ही खुबसूरत की गई है और बॉर्क है डस्टिंग प्रॉबलम नहीं आएगा इसके अपर बिल्कुल भी क्योंकि आपको इसको इजिली क्लीन कर सकते हैं साइड पैनल्स बेगर आप देखें तो बहुत ही खुबसूरत और एलिगंट वर्क किया हुआ है पूरे में वर्क किया हुआ है और यह इस वर्क कि स्पेशिलीटी है बहुत ही खुबसूरत लगता है और यह इस वर्क को टकाई का वर्क बोलते हैं जो कि फगे गांप bend कह एक जाता है और complete bed you can see nice one very elegant very beautiful work is done in this work so आप देख सकते हैं कि बहुत ही खुबसुरत और बहुत ही प्यारा वर्क किया हुआ है और जो यह देख सकते हैं थितनेस देख सकते हैं कि बॉक्स इजीली ओपन हो रहे हैं इसमें आप अपना इसको फूपन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है इसको फूपन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है इसको फूपन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है इसको फूपन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है इसको फूपन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती इसको fitting करने के अंदर तो very easy to fit and very easy to open दोनों तरीके से easily open भी हो जाता है और fit भी हो जाता है इसी तरीके से हमारे साहरनपुर से जितने भी wooden handicrafts के beds बनते हैं उनमें ये system दिया जाता है कुछ beds अब जो हैं complete fix box भी बनने लगे हैं पर fix box का transportation में काफी problem आती है उसको transport करने के लिए जो problem आती है वो बहुत ही जादा बड़ी problem होती है क्योंकि उसके अंदर full big size में 6x3 6x3 के दो बड़े boxes जाते हैं जिसका transportation charge बहुत जादा बन जाता है इवन घर में भी अगर जब आप रखते हैं तो उसको रखने के टाइम पे भी काफी problem आती है fitting के टाइम पे भी काफी problem आती है लेकिन फोल्डिंग होने की वज़े से ये सारी problems जो है सब खतम हो जाती है आप इसको easily handle कर सकते हैं ले जाने में भी transportation में भी इवन अगर आपका कहीं transferable job है तो आप इसको easily लेकर जा सकते हैं फोल्ड करके लेकर जा सकते हैं transportation में भी problem नहीं आएगी टू पार्ट्स के अंदर इसको आप फिट पैक करके इसली ले जा सकते हैं head side को और bottom side को easily और जो इसकी प्लाइज हैं उनको easily अलग-अलग separate separate करके आप इसको फोल्ड कर सकते हैं you can fold all the parts separate separate and then you can for the transportation easily you can send by the transport so इसके अंदर भी बहुत अच्छा benefit मिला हुआ है आपको कि ये आप देख सकते हैं इसको कि कितना easily और smoothly ये बर्क करता है तो दोस्तों जैसे कि आपने भी देखा इस चीज के बारे में काफी हैवी और यूनीक पीस बना हुआ है और सबसे बड़ी बात क्या है कि टीक पूड का पीस है lifetime है not less than 30 years 30-40 साल से तो पहले कुछ होने वाला नहीं है even आप इसको easily change कर सकते हैं बात में रेस प्लाइ की बात है तो प्लाइ आप 20 years, 25 years, 30 years जितना भी प्लाइ चलता है not less than 20 years 20 साल तो easily प्लाइ चल जाएगा आपका and if you want to change the plywood after 20 years, 25 years so you can change the plywood also still it will work last and last so दोस्तों यह चीज जो आपके सामने है यह not for one year for two years यह long lasting 30 years, 40 years, 50 years usable product है जो की साहरनपूर में बन रहा है साहरनपूर is the famous for this product only and you can see without polish you can see the wood and work also this piece is without polish and the originality of this wood you can see आप original wood को देख सकते हैं without polish after polish you can say this is the polish how we judge the wood so we are showing you without polish also यह without polish भी आप देख सकते हैं workmanship देख सकते हैं wood की quality देख सकते हैं superb elegant wood है और work भी बहुत खुबसूरत है बहुत ही प्यारा और अच्छा काम किया गया है hand work है so this work is called टकाई work जी हाँ दोस्तों यह work जो आपके सामने दिखाया जा रहा है इसे टकाई work कहते हैं मैंने आपको अपनी पी कुछ वीडियो में पहले भी दिखाया है कि टकाई work कैसे किया जाता है तो बहुत ही खुबसूरत और बहुत ही प्यारा work किया गया है इसके अंदर जो की देखने से महसूस होता है यह हमारे कलकता के कस्टूमर है जिनके डिमांड पर यह work किया गया है साइट पैनल्स में अधरवाइस light work होता है लेकिन उन्हेंने कहाता है we need some special and heavy work in side panels also so we have made it for on the demand of the customer so जैसे भी आपको पसंद है उस तरीके से वो product तयार किया जाता है क्योंकि product जो है customer की पसंद का ही बनाया जाता है so आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसुरत और बहुत ही प्यारा बैट लग रहा है टिक फूट की यह जो finishing है वो अलग ही होती है जो इसके grains आपको दिखाई दे रहा है soup of elegant grains है हम हर तरीके से customer से बोलते हैं कि आप पसंद करके अपनी choice के हिसाब से हमें जैसा भी आप हमें बताएंगे हैं same thing we will provide you जैसे भी आप बोलेंगे चाहे वो cloth work में हो चाहे वो carving work में हो चाहे वो wooden work में हो तो हर तरीके से customer की choice के उपर ही product तयार किया जाता है so इस time जो है ply board इसके उपर fit किया जा रहा है box बनाने के लिए जैसे कि आपने starting में देखा था कि इसके अंदर हमने आपको दिखाया था किस तरीके से जो ये box है इसको fit किया जाता है लेकिन fitting होने से पहले एक बार इसको पहले दुबारा से यानि कि जब fitting होता है वो चीज़ अलग थी लेकिन उससे पहले इसकी ply का size लिया जाता है size cutting की जाती है और cutting करने के बाद इसको fit किया जाता है तो ये उस time की प्रक्रिया है जिस time इसकी cutting करके ply board से box बनाया जा रहा है यानि box बनाने की प्रक्रिया चल रही है वो हम आपको दिखा रहे हैं और ये आप देख सकते हैं कि जो workmanship की गई थी उसके उपर finishing के बाद और अच्छा look आता जा रहा है और जब final complete होने के बाद इसका look जो है बिलकुल change हो जाएगा बहुती खुबसरत बहुती looking बहुती pretty piece तैयार हो जाएगा और ये आपको market के अंदर easily नहीं मिलेगा जिस तरीके से हम यहां बना रहे हैं जितना thickness heaviness किया जा रहा है उस तेकी का market में नहीं मिलेगा आपको और रही बाद transportation की तो all over इंडिया में कहीं पे भी आपको transportation की सुईधा available हो जाएगी और demand करता है कि time duration कम जादा हो सकता है लेकिन इंडिया के किसी भी part में we can supply all over in इंडिया even in abroad also इंडिया से बाहर भी हम भेजने के लिए तयार रहते हैं कहें पे भी किसी भी country के अंदर अगर कोई product भेजना होता है तो we can manage, we can arrange the our transportation for that product so उसकी कोई problem नहीं आती है आप देख सकते हैं आपके सामने जो ये box तयार किया गया है इस box के अंदर 19 mm का बूड लगाया गया top में 19 mm है bottom के अंदर 12 mm है ये जो box बनावा है इसके अंदर 12 mm की प्लाइबोड लगा है और top के ओपर 19 mm का प्लाइबोड लगावा है और ये जो box बनाया गया है ये folding box है basically वैसे fix box भी बनते हैं लेकिन fix box के अंदर क्या problem आती है 6 by 3 यानि कि 6 feet by 3 feet के box होते हैं complete fix box होते हैं उनका transportation करना काफी भारी हो जाता है क्योंकि इतना बड़ा size होने के वज़े से transportation charge भी बहुत जादा extra हो जाते हैं फिर उनको रखना लाना ले जाना काफी problem की बात होती है तूट भी सकता है लेकिन folding होने के वज़े से इसमें इतनी problems नहीं आती easily fold करके आप कहीं भी सकते हैं जैसे transferable job होते हैं लोगों के तो वो एक शहर से दूसरे शहर अपनी cities change करते रहते है time to time जैसे उनकी job के ओपर depend करता है तो उसके अंदर इनको ले जाने में कोई problem नहीं आएगी bolt system है nut and bolts open करने है total इसमें 8 nut and bolts है वो आप open करेंगे so easily you can make it the product detachable back portion, front portion, side portion and plywood also so each and every part you can make it detachable of the bed so यह सब पूरा पूरा parts पार्टस आप अलग करके इसको छोटा करके अराम से आप इसको ले जा सकते हैं यह जो product है बहुत ही खुबसूरत और बहुत ही उन्दा किस्म का product है रही बात इसके cost की तो मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको लोगों को इसकी cost जरूर बताऊंगा लास्ट में तो यह टीक वूड का बना हुआ बैड है six and a half length है and six feet इसकी वरित है और यह 19 mm plyboard में बना है और thickness भी देख सकते है back से भी काफी heavy है one and a half inches thickness के अंदर यह बनाया गया है यह just 30,000 रुपीज का आपको पड़ेगा दोस्तों with polish with plyboard and all without transportation 30,000 रुपीज and अगर यही bed आप shisham wood में लेते हैं तो उसका cost जाएगा 27,000 रुपीज का जी हाँ दोस्तों shisham की लकड़ी में 27,000 and peak wood की लकड़ी में यह bed जाएगा आपका 30,000 रुपीज तो hope आपको वीडियो पसंद आए होगी thank you दोस्तो, thank you very much for the watching my video thank you, safe रहिए, सुरक्षित रहिए